हेलो कैडेट्स, आज हम जो लेक्चर पढ़ने वाले हैं वो है basics of social service and its need. Myself lieutenant doctor Smriti Thakur, मैं आपका आज ये लेक्चर लेने वाली हूँ। तो हमारे कुछ एक जो पहली स्लाइड्स हैं वो ए एन ओस के लिए हैं। Now will start with introduction. Introduction में हमने सबसे पहले देखना है कि आपका जो डेफिनेशन है वो डेफिनेशन क्या है Social service की। Social service जो है गवर्नमेंट के द्वारा या आपके द्वारा, ठीक है, कुछ ऐसी चीज़ें करना जैसे कि एजुकेशन दिलवाना किसी को, मेडिकल फैसिलिटी दिलवाना किसी को, केयर प्रोटेक्शन करना, है ना, किसी स्पेशल ग्रुप की जो वीकर सेक्शन है, और ये अपनी इच्छा से, अपनी मर्ज़ी से अगर आप करते हो तब इसको Social service का नाम जो है वो दिया जाता है। सो, हम क्या कर रहे हैं, हम लोगों को हेल्प कर रहे हैं टू हेल्प देमसेल्फ। उनको थाली में परोस के नहीं दिया जाता है, बट उनको कुछ ऐसी चीज़ें हम प्रोवाइड कर सकते हैं जिससे वो अपना भला आप कर सकें। हम उनको सशक्त बनाते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर हम उस बंदे की या उस सोसाइटी की कैपेबिलिटी के अनुसार उनको कुछ ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करवाते हैं या गवर्नमेंट उनको ऐसी कुछ चीज़ें या सहूलियतें देता है जिससे कि वो अपना भला खुद कर सकें, ठीक है। तो the objective is to help the individual to utilize his own capacity for his own welfare and for the welfare of the community. दोनों की वेलफेयर हो जाती है। इस तरह के का कोई काम जो है वो हमें करना चाहिए Social service में। नाउ इस लेक्चर में जो है दो पार्ट्स हैं। पहला पार्ट है कि आप लोग जो हैं वो Basics of Social service समझें कि क्या मतलब है, क्या-क्या पॉइंट्स उसमें आते हैं। और दूस-, दूसरा सेक्शन जो है वो हम ये जानेंगे कि हमारे सोसाइटी की वीकर सेक्शंस कौन-कौन से हैं और उनकी नीड्स क्या-क्या हैं, राइट। तो ये दो सेक्शन यहाँ पे पार्ट वन पार्ट टू है। Now first part है आपका Basics of Social service. इसके अंदर अगर हम देखें तीन मेथड्स हैं। एक सोशल केस वर्कर है जिसमें हम एक इंडिविजुअल को हेल्प करते हैं कि वो जो है, अ, मैक्सिमम यूज़ कर सके अपने, अ, एबिलिटी को और कम्युनिटी के, अ, अंदर जो है वो फ्रूटफुल हो सके, ठीक है। This aims to help the individual make maximum use of the establish community. जो कम्युनिटी उसकी एस्टैब्लिश हुई है वहाँ पे वो उसका यूटिलाइजेशन कर सके, राइट। इसका अच्छा एग्जाम्पल है कि अगर आप जैसे किसी बच्चे के पास अपने फीस भरने के लिए पैसे नहीं हैं तो आप जो सक्षम है उनसे आप हेल्प ले सकते हैं। आप एक डोनेशन बॉक्स बना सकते हैं कि अपनी इच्छा से कोई भी कितना पैसा दे सके ताकि वो बच्चा जो है फीस भर सके। सरकार के द्वारा अगर हम देखें तो वो फीस माफ़ी का भी प्रावधान जो है वो है। सेकंड है social group work. It seeks to help the individual utilize their full capacity for their own welfare and for the welfare of the group as whole. ठीक है, तो इसके अंदर जो है एक इंसान को हम इस तरह से हेल्प कर सकें कि वो अपनी कैपेसिटी के अनुसार पूरी तरीके से वो अपना हित कर सके और साथ ही साथ अपने आसपास वालों का भी, अपने ग्रुप वालों का भी, अपने कम्युनिटी वालों का भी हेल्प कर सके। और तीसरा जो है इसमें आ जाते हैं हम लोग community organisation. So it attempts to help groups of individual और groups of agency who can work together so that their combined effort will be useful for the social welfare or, or the whole community, है ना। तो इसके अंदर कुछ ऐसे एजेंसीज या कुछ ऐसे एन जी ओज बन जाते हैं, है ना। तो वो कुछ इस तरह से जैसे कि गंगा सफाई का काम है तो वो पूरे के पूरे देश को, सभी जनता को, सबको हेल्प करेगा, है ना। ट्रीज लगाने का काम है, है ना। तो वो एन एस एस वाले, एन सी सी वाले, आ, क्या बोलते हैं, एक, एक इंडिविजुअल, फिर जो एन जी ओज़ हैं इतने सारे, सभी लोग हेल्प कर रहे हैं। सो इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन, ये अलग-अलग तीन मेथड्स हैं, social case group, social group work and community organisation, ठीक है। फिर इसके बाद हम आते हैं कि हम टाइप्स कौन-कौन से सोशल एक्टिविटी की। सो एजुकेशन का मैंने आपको बताया, एजुकेशन के उसमें हेल्प कर सकते हैं हम लोग, family welfare, medical care, family planning, nutrition, इसके बारे में आप लोग लोगों को अवेयर कर सकते हैं। गवर्नमेंट जो है वो इतनी सारी फैसिलिटीज़ देती हैं, फ्री प्लानिंग देती है, है ना। और फिर उसके बाद है provision for water, cooking fuel, road, electricity, sanitation, इन सभी में अगर आप किसी, जैसे हम सफाई अभियान चला रहे हैं, है ना, तो वो सैनिटेशन में आ जाता है जो हमारे पीएम साहब ने बोला था। फिर वाटर के अगर हम देखें तो जो हमारी वाटर बॉडीज़ हैं बॉडीज़ हैं, उनको साफ़ करने का जो है अभियान चलाया जाता है। तो वहाँ पे एन भी काम करते हैं, यूथ ऑर्गेनाइजेशंस काम करती है, एनसीसी काम करती है है ना, एनएसएस के लोग काम करते हैं। ये सारी Social service एक्टिविटीज़ हैं। फिर ओल्ड एज होम जा कर के भी हेल्प की जाती है। फिर एम्प्लॉयमेंट है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए उनको एजुकेट किया जाता है ना, एजुकेट या वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाती है, जैसे सिलाई मशीन चलाना सिखाया जाता है या बुनकर वो सिखाया जाता है, बुनने वाली मशीन कैसे चलती है। Then providing social assistance, social security, care and protection, फिर हाउसिंग एंड रिहेबिलिटेशन, है ना, recreation, sports, social activities. So ये बहुत सारी Social services हैं। इसके ऊपर सीधा यही क्वेश्चन आता है, write the types of social service activity. तो इसके अंदर अगर आपने ये पॉइंट भी लिख देते हैं तो आप जो हैं वो पूरा सही नंबर आपको जो मिलते हैं। तो ये हुआ पहला पार्ट, राइट। अब सेकंड पार्ट जो है वो है weaker section of the society and their needs. तो वीकर सेक्शन का मतलब क्या हुआ, राइट। तो अगर हम देखें इंडिया जो है आ, वो हमारा कास्ट सिस्टम में डिवाइड हुआ था बहुत पहले, depending upon the type of work the people choose and the type of work they choose depended upon their ability, है ना। जिनको ज़्यादा ज्ञान होता था वो ब्राह्मण उसमें आ जाते थे, है ना, पढ़ने लिखने के काम में आ जाते थे। जो बलशाली थे लेकिन पढ़ना लिखना नहीं जानते थे वो क्षत्रिय के उसमें आ जाते थे। फिर व्यापारी जो थे वो वैश्य में आ जाते थे। फिर उसके नीचे जो काम करने वाले थे, छोटा काम, साफ सफाई का काम, है ना, वो सारे काम जो थे वो शूद्र के उसमें आते थे। तो ये सारी चीज़ें शुरू हुई थी काम के बेस पे, बट धीरे धीरे जो था वो एक आ, ये जन्म के हिसाब से बन गया, काम के हिसाब से चला गया, जन्म के हिसाब से बन गया। और जो जिस घर में जिस तरीके से पैदा होता था उस हिसाब से उनको कास्ट सिस्टम में डिवाइड कर दिया। और जो लोअर, स्पेशली जो लोअर कास्ट थी, जो सबसे नीचे लेवल पे काम करते थे, उनको दबाया जाने लगा और उनको सोसाइटी में अलग थलग पड़ गए वो, और वो वीकर सेक्शन कहलाने लगे, राइट। तो उनको जो था बहुत ज़्यादा फ्रीडम नहीं होता था, एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट की कमी होती थी उनमें, राइट। तो जब हमारा भारत आज़ाद हुआ, आज़ादी से पहले तो बहुत ही बुरा हाल था, है ना। बट आज़ादी के बाद जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना हमारा इंडिया का, उसमें इस तरीके से जो दलित वर्ग था जिस पे बहुत ज़्यादा अन्याय हुआ था और दूसरा बैकवर्ड क्लासेस थे, उनको जो था बहुत ही सेफ गार्ड उनको जो थे वो प्रोविज़न किया गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में। India constitution prohibits any discrimination based on religion, race, caste, sex और the place of birth, है ना। तो किसी भी बेस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है। अगर ये नहीं होता तो India as a diverse country, तो इस डाइवर्सिटी में जो यूनिटी है वो इसीलिए है कि हम डिस्क्रिमिनेट नहीं करते हैं, और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में हमने जो था इक्वल अपॉर्चुनिटी, सारे सिटीजन्स को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी कॉन्स्टिट्यूशन ने, और स्पेशली जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड हमारी क्लासेस थी, जैसे शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब है, उनके लिए स्पेशल जो क्लॉज थे, क्लॉज ऑफ रिजर्वेशन, वो बनाए गए, ठीक है। तो हमारी जो दो मेन जो हमारे दलित उसमें आते हैं, जो वीकर सेक्शन है हमारे सोसाइटी के, एक है शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब और दूसरा है अदर बैकवर्ड क्लासेस, है ना। तो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब जो था वो अगर हम देखें तो according to 2001 census population 16% और 8% है ना टोटल पॉपुलेशन का, इतना जो है वो हमारा एसटी और एस एससी के अंदर आता है, एसटी और एससी के अंदर। और महात्मा गांधी जो थे उन्होंने हरिजन और गिरिजन का नाम दिया इनको, और जो उसमें है शेड्यूल कास्ट और उनको दलित का नाम दिया क्योंकि उनको बहुत दबाया जाता था, और शेड्यूल ट्राइब को आदिवासी का नाम दिया गया है ना। तो इनके लिए जो थे ये ये दो ट्राइब जो थी वो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है। और जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं जो कि सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड है, अब ये चीज़ सोशली और ये जो एजुकेशनली बैकवर्डनेस होती है ये कास्ट के बेस पे भी होती है या फिर आपके रीजन के बेस पे भी होती है कि आपका रीजन इतना अलग थलग पड़ा हुआ है कि आप तक कोई फैसिलिटीज़ या कोई कम्युनिकेशन पहुंच ही नहीं पा रहा है, और इससे इससे आपकी डेवलपमेंट जो है वो बहुत हैम्पर हो गई है, बहुत बैकवर्ड हो गए हुए हैं, है ना, तो पीछे रह गए हुए हैं। तो इसके अंदर जो है हमारे अदर बैकवर्ड क्लासेस आ जाती हैं, और 2300 कम्युनिटीज़ जो हैं वो हमारी बैकवर्ड कम्युनिटी हैं अभी भी, है ना। तो आ, ये जो वीकर सेक्शन है उनकी नीड्स क्या क्या हैं, अगेन आपको इस पे बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है कि what are the needs of the weaker sections. So weaker section में सबसे बड़ी और सबसे सामने दिखने वाली जो नीड है वो है एजुकेशन, नीड ऑफ एजुकेशन, है ना। तो स्पेशली प्राइमरी एजुकेशन जो है, क्योंकि प्राइमरी लेवल पे बच्चों का ड्रॉप आउट रेट जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, राइट। तो इसीलिए सरकार ने मिड डे मील भी चलाई हुई है ताकि बच्चे जो हैं एटलीस्ट खाना खाने के बहाने तो स्कूल आएँ। तो वो स्कूल आते हैं तो उनको एटलीस्ट कुछ पढ़ जाएँ वो, है ना, ताकि वो लिखना पढ़ना जो है वो जान सकें, पाँचवीं तक ही पढ़ जाएँ, है ना, ताकि उनको थोड़ा समझ में आ सके, राइट। और जब वो ज़्यादा पढ़ जाते हैं तो उनको स्कॉलरशिप का अभी प्रावधान सरकार ने किया हुआ है हायर लेवल पे, ओके। तो विलेज लेवल पे जो है स्कूल खोलना और बेसिक एजुकेशन देना ही सिर्फ एक मुद्दा नहीं था। लोगों को बेसिक एजुकेशन के साथ वोकेशनल स्किल जो है वो भी प्रोवाइड करवाए जाएँ, ऐसा सरकार मानती है। और इसके अंदर कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि बास्केट वीविंग है ना, टोकरी या बुनना, चटाई बनाना, पेंटिंग, फिर printing, tailoring, embroidery, pottery, music, dance, ये सारी चीज़ें वोकेशनल स्किल्स बोलते हैं इनको, ताकि वो अपने अपनी हैसियत के अनुसार, अपनी अपनी लाइकिंग के अनुसार जो है इनको भी डेवलप करें ताकि उनको एक सोर्स ऑफ इनकम जो है वो जनरेट हो सके। और इस चीज़ के लिए सरकार जो है स्पेशली ट्रेन टीचर भी प्रोवाइड करवाती है ताकि जो है और उनको कंपनसेट करती है प्रॉपरली, ताकि टैलेंटेड पीपल होते हैं ये लोग ये गांव जाने में हेजिटेट ना करें, है ना। और स्कूल जो है वो मॉरल वैल्यूज़ और hygiene, first aid, family planning, budgeting, saving, इन चीज़ों पे भी लोगों को अगर हम विलेज के लोगों को अगर हम एजुकेट करते हैं तो भी बहुत जो है एक हेल्प रहेगी वीकर सेक्शन में, राइट। और गांव के लोगों को हम देखिए एजुकेशन में जो है गर्ल चाइल्ड को एजुकेट करना भी जो है वो एक बहुत ज़्यादा एक नीड ऑफ the our है। वो इसलिए कि अगर आप एक लड़की को पढ़ाते हैं, पढ़ा लिखा बनाते हैं उसको, तो पूरा घर पढ़ा लिखा होता है, है ना। पूरा जो उसका पूरा हाउस होल्ड होता है वो पढ़ा लिखा हो जाता है, क्योंकि उसको अहमियत पता चल जाती है और वो सारा चीज़ें तो वही अच्छे से करती है, घर का संभाल वही करती है, है ना। तो उसके अंदर करेज डेवलप होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, है ना। तो सेंस ऑफ इक्वालिटी आती है बॉयज़ के साथ कि वो भी कम नहीं है और अपना दिल खोल के जो है वो अपना काम करती हैं। फिर इसके बाद जो है एजुकेट करना लोगों को ताकि सोशल ईवल्स सोसाइटी से जो है वो ख़त्म हो सकें। तो एक पढ़ा लिखा बंदा जो है वो इन ईवल्स को समझ सकता है, अनपढ़ गंवार बंदा नहीं समझ सकता है ना। जैसे डाउरी सिस्टम है, चाइल्ड मैरिज है, सुपरस्टिशंस हैं, है ना। तो ये जो है हमारी सोसाइटी में पुराने टाइम में देखें तो ये बहुत प्रेवलेंट थे, है ना। तो अब बहुत जा कर के लोग पढ़े लिखे हो गए हैं, खुले विचारों वाले हो गए हैं, तो उस पर बहुत फ़र्क पड़ा। इसलिए एजुकेशन का एज अ होल हम देखें तो सोसाइटी पे बहुत ज़्यादा जो है वो फ़र्क पड़ता है। नेक्स्ट जो हमारा आता है पॉइंट वो है एम्प्लॉयमेंट। तो एम्प्लॉयमेंट जो है, जो लैंडलेस लेबर्स हैं उनको लैंड प्रोवाइड किया जाता है। सरकार उनको कुछ लैंड देने का प्रोविज़न रखती है ताकि वो काम कर सकें उस लैंड पे और अपनी जो लाइवलीहुड है वो कमा सकें। फिर सरकार जो है सॉफ्टर लोन भी प्रोवाइड कर सकती है कल्टीवेशन के लिए, है ना, ताकि वो अपने एम्प्लॉयमेंट अपने आप जनरेट कर सकें। फिर अगर उन्होंने कोई प्रोजेक्ट टेकअप किया है छोटा मोटा तो उसको उसका इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए भी जो है सरकार बहुत सारे प्रावधान जो है वो करती है, है ना। तो इससे क्या होता है, इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है, आप किसी पे डिपेंडेंट नहीं होती है। इनफैक्ट आप अगर इस तरह से काम करते हो तो आप अपने अंडर लोगों को काम पे रख सकते हो जिन जो काम करना चाहते हैं, राइट। फिर नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट आता है reservation in educational institution and government jobs. अब ये आपको मालूम है कि एजुकेशन जो है एक बहुत बड़ा मुद्दा था हमारे जो लोग थे, अनपढ़ लोग और वीकर सेक्शन के लोग, उनको आगे बढ़ाने में और उनको गवर्नमेंट जॉब दिलवाने में, है ना। तो सरकार ने इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया, रिजर्वेशन जो है एक पॉलिसी, रिजर्वेशन पॉलिसी बनाई जिसके अंदर जो है कुछ पोर्शन जो है जॉब्स में और पढ़ाई में, है ना, स्कूल कॉलेजेस में, एकेडमिक्स में वो जो सीट्स थी वो रिजर्व होती थी इन स्पेशली वीकर सेक्शन के लिए, राइट। तो गवर्नमेंट ने क्या इनिशियल लिया, उन्होंने लार्ज स्केल्स पे रिजर्वेशन प्रोवाइड की गवर्नमेंट जॉब में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, दूसरे सेमी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में, है ना। उनके लिए अलग से कुछ कोटा रहता था एस टी, एस सी और ओ बी सीज़ के लिए, ताकि उनको ज़्यादा स्ट्रगल ना करना पड़े, राइट। और कॉन्स्टिट्यूशन में तो पंद्रह परसेंट और साढ़े सात परसेंट की vacancy government aided education institution में और जॉब्स में गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर में एक रिजर्व कोटा है, है ना, एस टी एस सी के लिए। एस सी के लिए पंद्रह परसेंट है और साढ़े सात परसेंट एस टी के लिए है, राइट। और करंटली अगर हम देखें, अभी की सिचुएशन देखें तो साढ़े बाईस परसेंट जो सीट्स हैं हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में रिजर्व्ड हैं, है ना, under the central government reservation for S T and S C and twenty seven percent for O B C, है ना। ये तो ये, ये जो चीज़ थी ये सरकार ने इसीलिए प्रोवाइड की कि लोग जो है वीकर सेक्शन से ऊपर उठ के आगे आएँ और अपने आप को सक्षम बनाएं और एजुकेट हों और जॉब्स लें और किसी पे डिपेंडेंट ना हो, है ना। अब हम देखते हैं कि हमारा काम इस चीज़ में क्या-क्या हो सकता है। एनसीसी कैडेट्स जो हैं वो पूरे भारत में फैले हैं, है ना। पूरे भारत के स्कूल कॉलेजेस में एनसीसी कैडेट्स जो है, एनसीसी जो है वो चलती है। So NCC cadets are from every nook and corner of India. So एनसीसी कैडेट्स क्या है? यंग जनरेशन है। They are very eager, they are, they have huge potential. Eager मतलब बहुत ज़्यादा उद्धत रहते हैं काम करने के लिए। They are very helpful, energetic, educated and talented. They have, they, they, they can help, है ना, they can help the weaker section of the society कि उनमें वो वैल्यूज़ इम्बाइब कर सकें, स्किल डेवलप कर सकें, कुछ स्किल में, एजुकेशन में या कुछ स्किल डेवलप करने में उनको वीकर सेक्शन को ऑफ the society में हेल्प कर सके, ताकि वो सेल्फ सफिशिएंट बन सके, कॉन्फिडेंट बन सके, है ना। क्योंकि यंग बच्चे जब आगे आते हैं तो लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं उनसे, राइट। सो जब इस तरीके से काम होगा तो ये जो वीकर सेक्शन है वो क्या हो जाएगा, वो इंडिया की रिसोर्सेज कम करने के बजाय वो उनको बढ़ाएँगे। They will become a valuable contributor, they will not drain the resources of India, है ना। सिर्फ बैठ के खाने के लिए नहीं है वो कि सरकार देगी और बैठ के खाएँगे, वो कुछ प्रोडक्टिव बनेंगे नेचर में, काम करेंगे वो कुछ और देश की, देश को की अर्थव्यवस्था में, इकोनॉमी में वो हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है। तो इस पूरे लेक्चर से कंक्लूड हम क्या करते हैं? Uh, there is no doubt that the interest of the weaker section need to be protected and their legitimate needs fulfilled so that we can have a just and fair society where the underprivileged are not discriminated against and no section lag behind the other. सारे के सारे लोग इकट्ठे होकर के मिल करके एक फेयर और एक सही, एक जस्ट सोसाइटी बनाए जो कि देश में क्या करे, एनहांस करे प्रोडक्टिविटी, हमारी कंट्री की प्रोडक्टिविटी को एनहांस करे। क्योंकि एक वेल एजुकेटेड और हेल्दी ह्यूमन बीइंग जो होता है एक कंट्री के लिए एक बिगेस्ट एसेट होता है, ह्यूमन रिसोर्स होती है एक, राइट। और इंडिया, इंडिया जैसी कंट्री के लिए तो ह्यूमन रिसोर्स जो है वो बेस्ट रिसोर्स है, क्योंकि इंडिया में it's a young nation, young, younger लोग ज़्यादा हैं इंडिया में, है ना। तो वो अगर एजुकेटेड और हेल्दी होंगे तो वो कंट्री में उनकी इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने में बिगेस्ट हेल्प जो करेंगे, तो इंडिया जो है वो बहुत बढ़िया कंट्री और बनेगा और आगे बढ़ेगा, ठीक है। So this is about the lecture, और आप इसको सुनिए, पढ़िए और इसके पॉइंट्स बनाइए, क्योंकि एग्जामिनेशन में Social services पे बेस्ड भी जो है वो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जय हिंद।